हेलो फ्रेंड्स, बात करते हैं आज हीट का पार्ट सेकेंड और पार्ट इससे पहले मैंने पार्ट वन डाला था, उसे आप ज़रूर देख ले। तो पहला स्टार्ट करते हैं केल्विन स्केल। तो केल्विन स्केल में आप लोग जानते हैं, जब केल्विन साहब ने एक्सपेरिमेंट किया था टेम्परेचर और स्केल और प्रेशर गॉज पे, तो टेम्परेचर स्केल जैसे ही टेम्परेचर बढ़ रहा था तो प्रेशर भी इंक्रीज कर रहा था, और जैसे ही प्रेशर डिक्रीज हो रहा था तो टेम्परेचर भी डिक्रीज हो रहा था। तो यही इनके एक्सपेरिमेंट में दिया गया था और उन्होंने तीन गैसों का इसमें एक्सपेरिमेंट किया था। और हम लोग जानते हैं, एक आप भी जान लें कि एब्सोल्यूट टेम्परेचर जो होता है वो minus two seventy three point one six degree Celsius होता है, उसको जीरो केल्विन बोलते हैं। ये एग्जाम में, हर एक एग्जाम में पूछा जाता है, ये आप पॉइंट नोट कर ले। एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर होता है वो जीरो केल्विन और minus two seventy three point one six kelvin. और तीन गैस पे ये इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, जैसे ही टेम्परेचर बढ़ा रहे थे तो प्रेशर भी बढ़ रहा था और टेम्परेचर घटा रहे थे तो प्रेशर भी घट रहा था। तो यही बात अब मैंने बताया कि प्रेशर बढ़ेगा तो टेम्परेचर इंक्रीज करेगा और प्रेशर डिक्रीज होगा तो टेम्परेचर भी डिक्रीज होगा। तो अगर प्रेशर जीरो होगा तो टोटल एनर्जी भी जीरो होगा। ये चीज़ आप नोट्स में डाल ले और इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं केल्विन का। तो केल्विन का आपने जानते हैं कि इसका फ्रीजिंग पॉइंट 273 केल्विन होता है और बॉइलिंग पॉइंट 373 केल्विन, और ये डिवाइड होता है हंड्रेड पार्ट्स में, और one part is equal to one kelvin. मैंने इससे पहले आपको सेंसिटिविटी और के बारे में बताया था और सेंसेबल हीट के बारे में बताया था, वो सब आपने कल होमवर्क में बना रखे या नहीं वो कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना। तो देख लीजिए यहाँ पे 273 केल्विन जो इसका होता है मेल्टिंग पॉइंट, और 373 डिग्री केल-, केल्विन जो होता है इसका बॉइलिंग पॉइंट होता है। वन पार्ट किसके, वन केल्विन के बराबर होता है। और जो इसको स्केल मैं आपको बता रहा हूँ, ये स्केल हंड्रेड पार्ट्स, इसी से आपका फार्मूला ड्राइव होगा। देखिए कैसे फार्मूला ड्राइव होता है। तो फिर नेक्स्ट स्केल की बात करते हैं, वो स्केल जो है आपका रूमर स्केल। तो रूमर स्केल वो 1730 में इन्वेंट किया गया था रूमर साहब के द्वारा, और ये रूमर साहब ने भी तीन प्रेशर, अ, तीन गैस के लिए अप्लाई किया गया था। ये तीन गैस को लिए थे, उसके बाद फिर उसको जब टेम्परेचर बढ़ाते तो प्रेशर इंक्रीज इन, इनके में भी करने लगता था। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ये रूमर स्केल। तो रूमर स्केल जो होता है जीरो रूमर ऊपर 80 रूमर, तो मेल्टिंग पॉइंट कितना है जीरो रूमर और ऊपर 80 रूमर, और ये कितने पार्ट में डिवाइडेड है, 80 पार्ट में डिवाइडेड है। और ये कब इन्वेंट किया गया था, 1730 में ये इन्वेंट किया गया था। अगला बात करते हैं रैंकाइन स्केल। रैंकाइन स्केल दोस्तों ये इंपॉर्टेंट स्केल है, इसका कितने पार्ट में डिवाइड होता है ये एग्जाम में पूछा जाता है, आप इसे नोट कर ले और याद कर ले। ये दो सौ बारह बारह पार्ट में डिवाइड किया जाता है और इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो 460 रैंकाइन होता है और इसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है six seventy two Rankine one part is equal to one Rankine के बराबर होता है। तो ये सब स्केल आपके इंपॉर्टेंट है, रूमर स्केल, रैंकाइन स्केल, उसके बाद केल्विन स्केल, सेल्सियस स्केल, सारे स्केल इंपॉर्टेंट है। और इस स्केल से आप किसी भी जगह का टेम्परेचर मेजर कर सकते हैं, रूमर में, रैंकाइन में, किसी भी किसी भी स्केल में आप इसे मेजर कर सकते हैं और आसानी से निकाल सकते हैं। और ये जो एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, अब मैं इसको फार्मूला के बारे में बताता हूँ। तो सबसे पहले देख लीजिए सी माइनस जीरो, हम लोग जानते हैं कि मेल्टिंग पॉइंट सेल्सियस का कितना होता है, जीरो होता है, और बॉइलिंग कितना होता है, हंड्रेड। तो C minus zero divide by hundred, उसके बाद फ़ारेनहाइट का एफ माइनस बत्तीस बाई वन एट्टी, हम लोग जानते हैं कि थर्टी टू होता है फ़ारेनहाइट का क्या मेल्टिंग और बॉइलिंग वन एट्टी होता है। और K minus two seventy three by hundred, हम लोग जानते हैं टू सेवेंटी थ्री होता है वो मेल्टिंग पॉइंट होता है, और हंड्रेड नीचे डिवाइड किया गया। उसके बाद R minus zero by hundred, उसके बाद R A minus three four sixty divide by two twelve. तो इतना करने के बाद जब इसको सारे को कैलकुलेट करोगे तो C by five F minus बत्तीस by nine K minus two seventy three by five R divide by four, उसके बाद R A minus four sixty ten point six divide by ten point six. तो इतने सारे लंबे चौड़े इसके फॉर्मूले हो गए, मगर एग्जाम में आपको केल्विन, फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में कन्वर्ट करने के लिए ही पूछेगा, क्योंकि Neet, उसके बाद airforce, navy, NDA, coastguard में इतना ही पूछेगा, उससे ज़्यादा नहीं पूछ सकता है। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट फार्मूला हो गया C by five F minus बत्तीस by nine K minus two seventy three by nine. तो आप इसे ज़रूर से ज़रूर याद कर ले, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में ज़रूर दिखने को मिलेगा। और ये जो मैं बता रहा हूँ हीट का जो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत सारे बच्चे को ये समझ में नहीं आता है। तो इसी प्रकार के नॉलेज को जानने के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करके जाना, और कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। मैं इसी प्रकार के वीडियो हर रोज़ लाऊंगा। ये पार्ट नंबर दो है, इससे पहले पार्ट वन डाला है, उसको ज़रूर देख लेना ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तब तक के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।